साल उन्नीस सौ अड़तालीस, ठीक भारत से एक साल बाद भारत उन्नीस सौ सैंतालीस में अंग्रेजों से आज़ाद हुआ। उन्नीस सौ अड़तालीस में इजराइल फिलिस्तीन इंग्लैंड से आज़ाद हुआ था। उस समय तीन देश बनाए गए, इजराइल, फिलिस्तीन और जेरूसलम। जेरूसलम को कहा गया कि वो एक यूनियन टेरिटरी होगा क्योंकि वहां ईसा मसीह का जन्म हुआ था। फिलिस्तीन ने इस बात को मान लिया। इजराइल को इजराइल मिल गया, फिलिस्तीन को फिलिस्तीनियों को फिलिस्तीन मिला, लेकिन ये बात इजराइल को नागवार गुजरा और उसने धीरे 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 फिलिस्तीन पर कब्जा जमाना शुरू किया। और इसके लिए उसने कौन सी चाल चली? उसने मीडिया की चाल चली। भारत में जिस तरह से मनुवादी मीडिया है जो इस देश के दलित, पिछड़े, आदिवासी, किसानों को, अल्पसंख्यक समाज को बदनाम करता है, खासकर खासकर S C, S T, O B C को बदनाम करता है। मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं, आप किसी भी धर्म के हो सकते हैं, हो सकता है आप हिंदू हो, लेकिन आपका संवैधानिक अधिकार S C, S T, O B C के रूप में दर्ज है। हो सकता है आप सिख धर्म से हो तो भी आप ओ बी सी और एस सी हो सकते हैं। हो सकता है आप क्रिश्चियन धर्म को मानने वाले हो तब भी आपका संवैधानिक अधिकार एस टी के रूप में दर्ज है। हो सकता है आप बुद्धिस्ट हो तो भी S C, S T, O B C हो सकते हैं। हो सकता है आप इस्लाम को मानने वाले हो और अगर आप भारत में हैं तो आपका जो संवैधानिक अधिकार है वो ओ बी सी और एस टी के रूप में दर्ज है। लेकिन यहाँ की मनुवादी मीडिया, जातिवादी मीडिया जिस तरह से इस देश के संवैधानिक अधिकारों के खिलाफ है S C, S T, O B C के, उसी तरह से इजराइल की जो मनुवादी मीडिया थी, गोरों की जो मीडिया थी, उसने पिछले पचहत्तर सालों तक फिलिस्तीन को बदनाम किया। और सोचिए, मैं बार बार, मैंने आज भी कोट किया था, फिर कोट कर रहा हूं। एक बार यासार अराफात और नेल्सन मंडेला साथ बैठे थे। एक मनुवादी पत्रकार की तरह यहूदी पत्रकार ने कहा कि मिस्टर मंडेला, आप आतंकवादी के साथ हैं। तो मंडेला ने कहा था कि ये तुम्हारी नज़र का दोष है, ये तुम्हारा सामाजिक दृष्टि दोष है कि तुमको ये आतंकवादी लग रहे हैं, हमारा तो दर्द का रिश्ता है, हम भी पीड़ित हैं रंग के आधार पर, ये भी पीड़ित हैं धर्म के आधार पर। लेकिन सोचिए, सोशल मीडिया ने खेल बदल दिया है। पचहत्तर सालों से तिल तिल कर मर रहा फिलिस्तीन अब आज़ादी की सपने देख रहा है। पचहत्तर साल से लाचार, बेबस और आतंकवाद का धब्बा झेल रहा है फिलिस्तीन अब दुनिया भर में बेनकाब, इजराइल को बेनकाब कर चुका है। और अब दुनिया को पता चल गया है कि दरअसल असली आतंकी फिलिस्तीन नहीं इजराइल है। आप सोचिए सब कैसे हुआ। ये हुआ सोशल मीडिया की वजह से, एक्स की वजह से, फेसबुक की वजह से और यूट्यूब की वजह से। और इसमें काम किया अल जजीरा ने।
इस बार भी बेंजामिन नेतन्याहू की यही कोशिश थी। दरअसल बेंजामिन नेतन्याहू की अपनी सत्ता कमजोर हो रही थी, इजराइल की जनता उससे नाराज हो रहा था, नाराज हो रहे थे। उसने सोचा कि सत्ता पर कब्जा का एक ही तरीका है कि जैसे भारत वाला नहीं हम लोग दुश्मन दिखाते हैं। किसी ने ठीक कहा है कि सीमा पर तनाव है, पता करो देश में चुनाव तो नहीं है। यही हुआ, इजराइल ने फिलिस्तीन पर हमला कर दिया और उसे लगा था कि दस दिन बीस दिन इन पर बम गिराएंगे, ये सरेंडर कर देंगे और हम चुनाव जीत जाएंगे। लेकिन इस बार फिलिस्तीनियों ने अलग ही प्लान बना रखा था, हमास ने अलग ही प्लान बना रखा था और इस बार मुंह की खानी पड़ रही है। अपने आप को दुनिया का सबसे बड़ा आयरन डोम रडार का मालिक कहने वाला इजराइल के घर में आज भी, जब मैं ये खबर आपको बता रहा हूं, आज भी हमास ने रॉकेट दागे हैं। और सोचिए, हिजबुल्लाह जो हम लेबनान का लड़ाका है, वो रोज फिलिस्तीनियों के मदद के लिए इजराइल पर बम दाग रहा है। हूथी जो यमन का लड़ाका है, उसने साफ साफ समंदर में कहा है कि अब बहुत हो गया, अब अमेरिका, इंग्लैंड और इजराइल के जहाज पर सीधे सीधे हमला होगा। वहीं ईरान अपने बदला लेने के लिए छटपटा रहा है और रूस और चीन हथियारों की सप्लाई कर रहा है। दरअसल दुनिया भर के जो बिजनेस जो पॉलिसी है वो बदल रही है, ट्रेड बदल रहा है और आर्थिक नीति बदल रही है और विदेश नीति भी बदल रही है। और सोचिए भारत के भक्तों का नतीजा देखिए। सोचिए, अभी आज एक मालदीव के राष्ट्रपति का बयान आया है कि किसी को भी धमकाने की छूट नहीं है, भारत को भी नहीं। क्यों निकल गया मालदीव हमारे हाथ से? क्योंकि वो चाइना ने उसको मदद करना शुरू कर दिया। आज मालदीव जो बोल रहा है, नेपाल जो बोल रहा है, भूटान जो बोल रहा है, श्रीलंका जो बोल रहा है, क्योंकि चाइना उसके पीछे खड़ा है। चीन जो भारत का सबसे बड़ा दुश्मन है, चीन, वो उसके पीछे खड़ा है। पाकिस्तान जो बोल रहा है क्योंकि चीन खड़ा है। और चीन क्यों मजबूत हो रहा है? क्योंकि उसने विज्ञान को अपनाया। मोहन भागवत क्या कहते हैं? हमें चीन नहीं बनना है, अमेरिका नहीं बनना है, तो क्या आर एस एस वालों को लाठी लेकर भेजेंगे बॉर्डर पर? अरे वो तो किसान थे रेजांगला में, अहिर रेजिमेंट के जवान थे, जिन्होंने पीठ नहीं दिखाई, सीने पर गोली खाई। मोहन भागवत जी, मैंने बयान सुना है कि हमें चीन और अमेरिका नहीं बनना है, तो क्या बनना है? इनका तो मतलब पूछिए मत, मैं कुछ बोल दूंगा भावनाएं हाथ हो जाएंगी। भारत को ज्ञान विज्ञान का केंद्र बनना है, ताकतवर बनना होगा, मिसाइलें बनानी होगी, तमाम हथियार बनाने होंगे अगर चीन से बराबरी करनी है तो। चीन को अगर अब उसकी औकात में रखना है, पाकिस्तान क्या है हमारे सामने? पाकिस्तान के खिलाफ तो हमारे सेना और हमारे पास जो आधुनिक हथियार है वही काफी है।
चीन के खिलाफ भी हमारे लोग सजग हैं, लेकिन सवाल है कि चीन जिस तरह से बिजनेस में, कॉरपोरेट में और हथियारों में आगे बढ़ रहा है, हमें ज्ञान विज्ञान अपनाना पड़ेगा। हम इससे इनकार नहीं कर सकते। और आज मैं नहीं कह रहा हूं, भारत के चीफ आर्मी चीफ ने कहा है कि दो हज़ार बाईस वाली स्थिति हमें बनानी पड़ेगी, चीन घुसपैठ कर रहा है। मैं चीन से क्यों जोड़ रहा हूं, सोचिए, इसलिए जोड़ रहा हूं कि फिलिस्तीन लाचार था, बेबस था, उसके पास न मिलिट्री थी, न मिसाइल था, न जहाज था, न हथियार था, न अपनी आर्मी थी। उसको लगता था इजराइल को कि जब चाहे तब रौंद देंगे, और वो यही पिछले पचहत्तर सालों से करता रहा था। इस बार हमास ने तैयारी की, ईरान ने मदद की, लेबनान ने मदद की, सीरिया ने मदद की, यमन ने मदद की और हथियार थे, उन्होंने रॉकेट दागे। और आज पिछले एक सौ दिनों से इजराइल इस युद्ध में फंसा हुआ है और ऐसा फंसा है कि न उगलते बन रहा है न निगलते बन रहा है, और फिलिस्तीन अपनी आज़ादी की मुकम्मल सपने देख रहा है। सोचिए, नेल्सन मंडेला के देश ने, साउथ अफ्रीका ने इंटरनेशनल जस्टिस कोर्ट में केस दायर किया, सुनवाई चल रही इजराइल के खिलाफ। यूनाइटेड नेशन में एक सौ तिरपन देश इजराइल के खिलाफ हैं। भारत सरकार ने भी भक्तों की नहीं मानी और उसे पता था कि चीन इसी फिराक में है कि भारत जैसे ही इजराइल के साथ जाएगा वो खाड़ी देशों पर व्यापार और बिजनेस पर कब्जा कर लेगा। लेकिन भारत ने सही समय पर सही स्टैंड लिया और फिलिस्तीन के पक्ष में वोट किया और आज इजराइल देशों से भारत के अच्छे संबंध है। सोचिए, पूरा खाड़ी देश जो साठ के करीब है, वहां भारत निर्यात करता है, अपना सामान बेचता है। भारत के लोग जो वहां काम करते हैं, अमेरिका इंग्लैंड में जाने वाले लोग यहां से बेचकर वहां बस जाते हैं। माल्या बस गया, मोदी नीरव मोदी बस गया, मेहुल चौकसी बस गया, संदेसरा बस गया। लेकिन जो लोग खाड़ी देशों में, इस देश के जो S C S T O B C अल्पसंख्यक समाज के लोग काम करते हैं, पंजाब के जो लोग विदेशों में काम करते हैं, वो बसते नहीं हैं, वो भारत में ही घर बनाते हैं और वहां से विदेशी मुद्रा भंडार कमाते हैं और भारत की अर्थव्यवस्था को मजबूत करते हैं। चीन की नज़र थी खाड़ी देश के मार्केट पर और खाड़ी देशों के रिश्तों पर। भारत सरकार ने उसके मंसूबे को फेल फेल कर दिया, लेकिन भक्त कहाँ मानने वाले हैं। लेकिन सोचिए, इजराइल और फिलिस्तीन के युद्ध में सब दूध का दूध और पानी का पानी हो चुका है। जिस तरह से इजराइल को बमबारी में इजराइल ने बमबारी की, जिस तरह से फिलिस्तीन को बर्बाद किया गया, गजा पट्टी को बर्बाद किया गया, दुनिया ने देखा कि दरअसल असली आतंकी इजराइल है। और ये कैसे संभव हुआ? अल जजीरा की वजह से। ये कैसे संभव हुआ? टी वी अखबार नहीं था, सोशल मीडिया की वजह से। और यही भारत में भी बहुजन समाज की ताकत बन रहा है, सोशल मीडिया। आज जो हम आपको खबर बता रहे हैं सोशल मीडिया की वजह से।
मैं इसलिए कह रहा हूं कि इस युद्ध में इजराइल की हार तय है। ये युद्ध तभी तक चलेगा जब तक बेंजामिन नेतन्याहू को सजा नहीं हो जाती है, और बेंजामिन नेतन्याहू फंस चुका है। उसकी हालत हिटलर वाली होगी। जो हिटलरों ने किया, हिटलर ने जो किया था इन यहूदियों के साथ, ये वही कर रहे हैं फिलिस्तीनियों के साथ, और इनका अंजाम भी हिटलर वाला होगा और ये कूड़े में डाले जाएंगे। इस देश में आज इक्कीस इक्कीसवीं सदी में अगर कोई तानाशाह है, कोई अगर क्रिमिनल वॉर वॉर क्रिमिनल है, जेनोसाइड का दोषी है, तो वो बेंजामिन नेतन्याहू है, और देर सवेर उसको उसकी जनता ही सबक सिखाएगी। मैं फिर कह रहा हूं, नब्बे दिनों से ज़्यादा समय हो गया और फिलिस्तीन ने कफन बांध लिया है। गजा पट्टी और इजराइल के खिलाफ गजा पट्टी और जो वेस्ट बैंक का इलाका है वहां उसके जवान मारे जा रहे हैं, गाजर मूली की तरह काटे जा रहे हैं। लगभग बीस हजार इजराइल के सैनिक घायल हो गए हैं, दस हजार से ज़्यादा उसके जवान मारे गए हैं। और इजराइल ने क्या किया है? बदले में बीस हजार निर्दोष फिलिस्तीनियों को मारा है। एक भी अपने आप को सुपर पावर कहने वाला इजराइल एक भी बंधक नहीं छुड़ा पाया, एक भी फिलिस्तीनियों को गिरफ्तार नहीं कर पाया। उन्होंने निर्दोष लोगों को मारा है और वही असली वॉर क्रिमिनल है, वही असली आतंकी है। मैं फिर कह रहा हूं, ये युद्ध अपने अंजाम पर पहुंच चुका है और अमेरिका जो नौटंकी कर रहा था, जो झूठ बोल रहा था, उसकी फितरत में झूठ है। अब अमेरिका पर सीधे सीधे यमन ने कहा है कि अमेरिका के युद्धपोत पर भी हमला करेंगे और इंग्लैंड के भी युद्धपोत पर। दरअसल लगातार अमेरिका और इंग्लैंड हथियारों की सप्लाई कर रहा था, रसद की सप्लाई कर रहा था, और हूथी के लड़ाकों ने उसके नस काट दिए हैं। लाल सागर से होकर एक जहाज इजराइल नहीं जा सकता है और न इजराइल का एक जहाज बाहर जा सकता है। और ये धीरे धीरे खाड़ी देश एकजुट हो रहे हैं और दुनिया को पता चल गया कि असली आतंकी इजराइल है, न कि फिलिस्तीन। और आज दुनिया फिलिस्तीन के साथ है। इसलिए इतिहास में अगर आपको मान सम्मान पाना है, अमर होना है, तो पीड़ित के साथ खड़े होइए, कमजोर के साथ खड़े होइए। और भारत की यही पॉलिसी रही है, विदेश नीति हमेशा न्याय के साथ खड़ा रहा है। इसलिए दुनिया भर में भारत की साख है, भारत की विदेश नीति की साख है, और भारत की तरफ कोई आंख उठा के नहीं देख सकता है। शुक्रिया।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को सब्सक्राइब करने के लिए रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।